एंस कलाने के लिए देख सकते हैं मलंक की इतना है बड़िया है और इसमें गॉध डेकит का मोटर लगाया गया देख सकते हैं ले परल्टका मोटर लगा हुआ है इसमें यूद का व स्काटम सिस्टम भी दिया गया है और अपसानी से ओपरेट कर शकते हैं प्रोस्तो नमस्कार मैं जितंदर यादाओ और आपका स्वागत है एक बार फिर से कृष्णा और प्राइज के प्रिशन नहीं लेक्टूब नुट कि किस वीडियो में मैं आपको क्रिशना इंटरफ्राइज की व बेस्ट मशिन के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में आप पहले नहीं देखा हुआ पहले सिर्फ आप जानते थे कि 16 इस तक की डाइव होती है और उसका मसीन होता है लेकिर वो कैसा होता है यह सारा इंफोर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइ की है आप देख सकते हैं एंगलवर्डि में हैं यह चैनलवर्डी में सिंगल ब्लॉक बैडिग है यह डवल ब्लॉक बैडिंग जो आज मैं दिखाने जा हूँ यह 16 इंच काडाई है ठीक है και x 1 2 3 10 देख सकते कितना बड़ा डाई है यह और इस मसीन में 16 इनच को डाई को चलाने के लिए देख सकते मसीन कितना हेबी नगे यह डिफल भॉग लोगमेा इडिंग और इधर आप देख सकते हैं चार इंच का लोहा और नीचे से देख सकते कितना हेवी सपोर्ट दे करके जो है इस चीज को जो है बनाया गया है 16 इंच का डाई यह मसीन ढडार जा रहा है एसे तो अपने विहार में दर्भंगा मधी में इस तरह का 16 इंच का डाई का परिचालन सबसे ज्यादा है लेकिन यह इंदोर के लिए जो है इसे मसीन को जो है बुग किया गया है और यह मसीन जो है फुली शेट अप हो चुका है इसमें मोटर की बात की जाया तो देख सकते हैं इसमें 1hp का क्रम्टन का मोटर जो है लगाया गया है औ और इसमें डबल ब्लोक बैरिंग और 18 इंच का इसमें जो है बेलन साइट जो है लगाया गया है यह मसीन की बात किया जाया तो इसमें आप 4 इंच से लेकर के 16 इंच तक हर एक आइटम बना सकते हैं और 16 इंच का तो डाई अभी आप देख सकते हैं पर तेक चीस में जो है लगा हुआ है तो जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग जो है बिजनेस करने के लिए मसीनों के प्राइज के पिछे भागते हैं तो मैं बता देना चाहूंगा कि आप अगर प्राइज के पीछे अगर भागिये गा तो इस टाइप का आपको मसीन नहीं मिलेगा और आप सकसे नहीं हो पाईएगा डियालीटी में अगर आपको 16 इंच तक की डाई चलाना है आपको 4 इंच से ले करके 16 तक तो आपको इस तरह के का जो है मसीन पर्चेज करना ही होगा वही लोड एंज में जस्ट की इसके बगल में आप देख सकते हैं यह सिंगल ब्लॉक बैरिंग में है में इसमें देख degrees कितना च्छोटा मात्र दोस इंच का देलन ए और इसके बाद इसमें आप देख सकते हैं इसमन मोकर लगा हुए लोकल और इसमसिन को देखिए यहमें बैरिंग के पास दिया गया है और यंसमें देखिए जुएविःलन की आप लोग का सबार्लों कि मशी फूल रेडी है देख सकते हैं यह मसीन जो है इसमें मात्र जो है 16 इंच का बेलन दिया गया है यह 18 इंच बेलन वाला मसीन नहीं है और इसमें जो है गोद्रेज का मोटर लगाया गया है देख सकते हैं इसमें गोद्रेज का मोटर लगा हुआ है उधर जो है क्रम्टन का मोटर बनवाते हैं इस परकार का आपको मोटर की आवस्याकता प्रती है उस टाइब का सकते हैं यह पर डबल झाई का भी मस्या बनाए जाता है जैसे हैं आप लोग का फ़र्क होता है कि double die और single die में क्या आंतर है तो देखिए double die कहने का मतलब हुआ कि एक करेंग कि अधर हो गया और दूसरा करेंग इधर हो गया ठीक है और एक ही motor दोनों operate करता है जैसे कि इस जगा motor कशा हुआ रहता है तो यह पूरा machine क्या हो गया यह double die हो गया अब single die को समझें सिंगल गा तो यह देखिए यह सिंगल गांव इसमें देख सकते हैं सिंगन अर्फमॉय इस मोटर इस जगा छ लगएगा और इस जगा इस लगए लगएगा तो यह हो गा काफी as handle में भी tomorrow यह मसीन बनाया जाता है तो आप बोस्टम इस्पारइबिक 14,8 ले करके और इसका जो है लोहा क्वालिटी सब देख सकते हैं पूरा एकदम इसमें जो है सपोर्ट दे करके अकरम्टर लगा करके जो है इस चीज को मोर्ण बनाया गया है कर सकते हैं और कम ज्यादा कर सकते हैं प्रेशर कहने का मतलब क्या हुआ कि डाई जब कटिंग नहीं करता है तो हम क्या करते हैं यहां से प्रेशर को बढ़ाते हैं और प्रेशर बढ़ाने का यह मतलब नहीं हुआ कि एकदम से बढ़ा दिए कि डाई पे डाई बढ़ जाए प तो उसका बेरिंग बचा रहे हैं उसका मोटर बचा रहे हैं तो इस टाइप से जो है मशीनों का अगर आप परचेजिंग करते हैं तो आप उस चीज में सफल हो पाईएगा वही कृष्णा इंटरप्राइज में और भी बहुत सारी मशीने जो है बनाई जाती है जैसे यह यहाँ पर बनाया जाता है है और इसका तिन रोल का एस्टेंड है एस्टेंड खडा करके रखा हुआ यह इसका एस्टेंड है और देख पा रहा हैं यह सभी मशीने जो है जाने के लिए रेडी है अलग-अलग जग हो पे तो आप विजचित कर सकते हैं बीडियो इसकिन तो दोस्तो आसा करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजे साथी चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि इस तरह की इन्फर्मेशन में आप लोगों के समख छमेशा लाता हूँ और लाता रहूंगा मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए आडिया के साथ तब तक के लिए जाहिन बंदे बाद में आज को को